Hello friend, welcome to my channel. कल हमने Psychology Test 2 का पार्ट फर्स्ट कंप्लीट कर लिया था। उसी टेस्ट को आगे बढ़ाते हुए आज हम पार्ट टू कंप्लीट करेंगे। चलिए आगे चलते हैं टेस्ट सीरीज की ओर। बाल विकास का सर्वप्रथम अध्ययन किसने किया? सही आंसर होगा जॉन लॉक। भावी जीवन की आधारशिला कहा जाता है। सही आंसर होगा शैशवावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अवस्था में सीखने की सर्वाधिक तीव्रता पाई जाती है? सही आंसर होगा शैशवावस्था। इसमें ऑप्शन नंबर बी में जो पूर्व बाल्यावस्था दे रखा है, गलती से हमें यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, प्लीज़ इसको करेक्ट कर लीजिएगा। सही आंसर होगा शैशवावस्था। बाल्यावस्था को किसने जीवन का अनोखा काल कहा है? सही आंसर होगा कोल व ब्रश। निरुद्देश्य भ्रमण की प्रवृत्ति पाई जाती है। सही आंसर होगा बाल्यावस्था। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, स्वर्णिम काल कहा जाता है? सही आंसर होगा किशोरावस्था। किशोरावस्था को जीवन का सबसे कठिन काल किसने कहा है? सही आंसर होगा किलपैट्रिक। किशोरावस्था की विशेषता नहीं है। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला संवेगात्मक स्थिरता, दूसरा रुचियों में परिवर्तन, तीसरा वीर पूजा एंड नंबर फोर आत्मचेतना का विकास। तो सही आंसर होगा वीर पूजा किशोरावस्था की विशेषता नहीं है। एडोलेसेंस पुस्तक किसकी है?
सही आंसर होगा वाटसन। पंद्रह से बीस वर्ष की अवस्था में मानसिक विकास अपनी उच्चतम सीमा तक पहुँच जाता है, यह कथन किसने कहा है? सही आंसर होगा वुडवर्थ। नेतृत्व के गुण का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है? सही आंसर होगा किशोरावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीखने की प्रोजेक्ट विधि किस अवस्था के लिए उपयोगी है? सही आंसर होगा बाल्यावस्था के लिए भी सही है, पूर्व बाल्यावस्था के लिए भी सही है, किशोरावस्था के लिए भी सही है। मानव विकास की सबसे जटिल व विचित्र अवस्था कौन सी है? सही आंसर होगा किशोरावस्था। वैचारिक क्रिया अवस्था होती है, यह कौन से उम्र में होती है? सही आंसर होगा सात से बारह उम्र में। इस अवस्था में बालकों में नई खोज करने और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक होती है, वह कौन सी अवस्था होती है? सही आंसर होगा उत्तर बाल्यकाल। संकेत अधिगम के अंतर्गत सीखा जाता है। सही आंसर होगा पारंपरिक अनुकूलन। चिंतन मानसिक क्रिया का पहलू है। सही आंसर होगा ज्ञानात्मक। एनसीएफ 2005 में काल शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य है।
तो इसमें सही आंसर होगा उपरोक्त दोनों सही हैं। मतलब पॉइंट नंबर ए, सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना भी उद्देश्य है, छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना भी एनसीएफ 2005 में काल शिक्षा का उद्देश्य है। शैशवावस्था की विशेषता कौन सी नहीं है? सही आंसर होगा नैतिकता का होना, यह शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा जाता है, यह कथन किसका है? सही आंसर होगा क्रो एंड क्रो। समस्या के अचानक समाधान की वकालत करने वाले सिद्धांत का नाम है। सही आंसर होगा सूझ का सिद्धांत। निम्न में सही है संघनन सिद्धांत स्मृति, अभिक्रमायोजित अधिगम स्किनर, संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार आधारित जेम्स लेगे, या ये सारे के सारे सही हैं? तो इसमें सही आंसर होगा ये सभी सही हैं। क्वेश्चन नंबर 49, बालकों का मुक्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 देश में लागू हुआ, कौन सी तारीख को लागू हुआ? तो सही आंसर होगा 1 अप्रैल 2010। परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है कही जाती है। सही आंसर होगा प्रेरक। तो लीजिए इसी के साथ हमारी टेस्ट सीरीज पार्ट टू का दूसरा पार्ट कंप्लीट हो गया है। कल हम पार्ट थर्ड यानी कि टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज का तीसरा टेस्ट, थर्ड नंबर टेस्ट लेकर आएंगे आपके सामने। उसमें करीब हम थर्टी प्लस क्वेश्चन देंगे। Thank you very much, thanks for watching my video.